Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम डिस्कस करेंगे 30 नवंबर 2021 से related most important current affairs. तो आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, ये लेक्चर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, इस लेक्चर के एंड में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। चलिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड का अध्यक्ष हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है इसका विवेक जौहरी। यानी दोस्तों, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? विवेक जौहरी। दोस्तों, विवेक जौहरी को केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड यानी सीबीआईसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगर हम जौहरी की बात करें दोस्तों, तो ये साल 1985 बैच के भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी हैं। वर्तमान में वह सीबीआईसी के सदस्य के रूप में काम कर रहे थे, लेकिन अब वो सीबीआईसी के अध्यक्ष बन गए हैं। दोस्तों, वे अमित अजीत कुमार की जगह लेंगे, जिनका कार्यकाल इस महीने के अंत में पूरा हो रहा है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं सीबीआईसी की, यानी केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड की। तो दोस्तों, इससे पहले केंद्रीय उत्पाद और सीमा शुल्क बोर्ड के नाम से जाना जाता था। इसका काम क्या होता है तो ध्यान से सुनिएगा। सीबीआईसी का काम जो होता है वो होता है लेवी और सीमा शुल्क को कलेक्ट करना, केंद्रीय उत्पाद शुल्क को कलेक्ट करना, केंद्रीय माल और सेवा कर जिसे हम सीजीएसटी और एकीकृत माल और सेवा कर यानी आईजीएसटी को कलेक्ट करने का काम होता है। और दोस्तों, इन पर नीति बनाने का भी काम किसका होता है? सीबीआईसी का। अगला क्वेश्चन है, अमृतसर के परमजीत सिंह ने विश्व पैरा पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021 में उनचास किलोग्राम भार वर्ग में कौन सा मेडल जीता है? आंसर होगा इसका ब्रॉन्ज मेडल। यानी दोस्तों, परमजीत सिंह ने विश्व पैरा पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021 में कौन सा मेडल जीता है? Bronze medal. तो याद रखना है दोस्तों कि ये जो परमजीत सिंह हैं ये अमृतसर से रिलेटेड है और हाल ही में विश्व पैरा पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021 का आयोजन किया गया है तिबलिस जॉर्जिया में। तो वहां उन्होंने उनचास किलोग्राम भार वर्ग में ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है। दोस्तों, परमजीत को कुल एक सौ अंठावन किलोग्राम का वजन उठाकर राष्ट्रीय कीर्तिमान के साथ तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। परमजीत ने इससे पहले जकार्ता पैरा एशियाई खेलों में 135 किलोग्राम वजन उठाकर ब्रॉन्ज मेडल जीता था। यानी दोस्तों, अगर हम बात करें परमजीत सिंह की तो ये पैरा पावर लिफ्टिंग से रिलेटेड हैं। दोस्तों, परमजीत सिंह इससे पहले इंडोनेशिया में 2018 में एशियाई पैरा खेलों में उनचास किलो भार वर्ग में ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम कर चुके हैं। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय रेलवे में किस स्टेट में दुनिया का सबसे ऊंचा यानी 141 मीटर का रेलवे ब्रिज बनाने का काम कर रहा है? यानी दोस्तों भारतीय रेलवे जो है वो किस स्टेट में दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज बना रहा है? तो इसका आंसर है मणिपुर। दोस्तों भारतीय रेलवे मणिपुर में विश्व के सबसे ऊंचे पुल का निर्माण कर रही है। यह पुल 111 किलोमीटर लंबे जिरीबाम इम्फाल रेल परियोजना का एक पार्ट है। दोस्तों भारतीय रेलवे की यह महत्वाकांक्षी योजना राजधानी मणिपुर को देश के ब्रॉड गेज नेटवर्क से जोड़ेगी। तो दोस्तों इस पुल का निर्माण 141 मीटर की ऊंचाई पर किया जा रहा है। ऊंचाई के लिहाज से यह ब्रिज यूरोप के मॉन्टेनेग्रो के माला रिजेका वाइडक्ट के मौजूदा रिकॉर्ड को तोड़ देगा। दोस्तों अगर हम बात करें मॉन्टेनेग्रो के माला रिजेका वाइडक्ट की, तो इसकी ऊंचाई वर्तमान में एक सौ उनतालीस मीटर है। अगर यह पुल बनकर तैयार हो जाता है तो यह दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत किस देशों के बाद या किन देशों के बाद अंगदान करने में विश्व में तीसरे स्थान पर पहुंच गया है? आंसर इसका अमेरिका और चीन। यानी दोस्तों विश्व में अंगदान करने के मामले में भारत जो है तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। पहले स्थान पर अमेरिका है, दूसरे पर चाइना है और तीसरे स्थान पर कौन सा कंट्री है दोस्तों? भारत। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने बताया है कि अंगदान के मामले में भारत और चीन, सॉरी अमेरिका और चीन के बाद भारत का तीसरा स्थान आया है। यानी दोस्तों अंगदान के मामले में भारत तीसरे स्थान पर है। Global observatory on donation and transplantation, जिसे हम जी ओ डी टी के नाम से जानते हैं, तो इसकी वेबसाइट पर उपलब्ध डाटा से यह जानकारी सुनिश्चित की गई है। दोस्तों अंगदान करने वालों और उनके परिमाणों, परिवारों को सम्मान देने के लिए साल 2010 से भारतीय अंगदान दिवस मनाया जा रहा है। तो याद रखना है दोस्तों कि अंगदान दिवस जो है वो 2010 से मनाया जा रहा है। अब आपको एक पॉइंट और ध्यान रखना है दोस्तों कि जो अंगदान दिवस है ये कब मनाया जाता है। पिछले अगर आप लेक्चर सुने होंगे तो आपको इसका आंसर जरूर मिल जाएगा। आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि यह अंगदान दिवस कब मनाया जाता है। मनसुख मंडाविया ने बताया है कि साल 2012-13 के मुकाबले में देश में अब चार गुना अंगदान के मामले बढ़ गए हैं। यानी लोग 2012-13 के अपेक्षा चार गुना अंगदान कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने नियमों के पालन की अनदेखी पर किस बैंक पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर आरबीआई ने हाल ही में एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। अगर हम बात करें आरबीआई की तो इसका कहना यह है कि एसबीआई ने आरबीआई के जो नियम है उनकी अनदेखी की है।
दोस्तों, आरबीआई ने एक बयान में कहा है कि एसबीआई पर यह जुर्माना 16 नवंबर 2021 के आदेश पर लगाया गया है। केंद्रीय बैंक के अनुसार यानी रिजर्व बैंक के अनुसार एसबीआई के इंस्पेक्शन फॉर सुपरवाइजरी एवैल्यूएशन के लिए वैधानिक निरीक्षण 31 मार्च 2018 और 31 मार्च 2019 को अपनी फाइनेंशियल पोजीशन के संदर्भ में आयोजित किया गया था। यानी दोस्तों, जो आरबीआई की गाइडलाइन है उसके अनुसार एसबीआई ने काम नहीं किया है, इसके आधार पर उस पर एक करोड़ रुपए को जुर्माना लगाया गया है। याद रखिएगा कि जो आरबीआई है उसका फुल फॉर्म होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और इसके वर्तमान में गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। कौन है दोस्तों? शक्तिकांत दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनसीसी का स्थापना दिवस कब मनाया गया? यानी एनसीसी का स्थापना दिवस हाल ही में कब मनाया गया? तो इसका आंसर होगा 28 नवंबर को। दोस्तों, भारतीय सशस्त्र बलों की युवा शाखा और दुनिया का सबसे बड़ा वर्दीधारी युवा संगठन है कौन? एनसीसी, जिसे हम नेशनल कैडेट क्रॉप्स के नाम से जानते हैं। तो 28 नवंबर को इसने अपना स्थापना दिवस मनाया है और तिहत्तरवीं वर्षगांठ भी मनाई है। दोस्तों, एनसीसी दिवस हर साल नवंबर के चौथे रविवार को मनाया जाता है, यानी इसकी कोई डेट फिक्स नहीं है। एनसीसी दिवस हर साल नवंबर के चौथे रविवार को मनाया जाता है। दोस्तों, एनसीसी दिवस पूरे देश में मनाया जाता है और स्थापना दिवस पूरे देश में मनाया जा, जाता है, जिसमें कैडेट मार्च, रक्तदान शिविर और सामाजिक डेवलपमेंट प्रोग्राम में भाग लेते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो एनसीसी दिवस है ये कब मनाया जाता है? हर साल नवंबर माह के चौथे रविवार को। दोस्तों, एनसीसी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो एनसीसी का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है नेशनल कैडेट क्रॉप्स। इसका गठन हुआ था 15 जुलाई 1948 को। एनसीसी पूरी दुनिया में सबसे बड़ा वर्दीधारी युवा संगठन भी है। एनसीसी का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। दोस्तों, जो हेडक्वार्टर है अब स्कूल और कॉलेज के छात्रों के लिए खुला रहता है। दोस्तों, यह एक स्वैच्छिक त्रिसेवा संगठन यानी ट्राई सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है और इस संगठन में सेना, नौसेना और विंग शामिल है। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs 30 नवंबर से रिलेटेड। अब हम डिस्कस करते हैं दोस्तों 29 नवंबर से related most important Current Affairs जिनका हम रिवीजन करने वाले हैं। तो ध्यान से सुनिएगा पहला क्वेश्चन, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस योजना के विस्तार को अगले चार महीने के लिए मंजूरी दे दी है? आंसर होगा प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। हाल ही में एशिया यूरोप मीटिंग शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है, इसमें भारत की तरफ से किसने हिस्सा लिया था? आंसर है वेंकैया नायडू ने। हाल ही में किसने आपदा प्रबंधन पर विश्व कांग्रेस के पांचवें संस्करण का हाल ही में उद्घाटन किया है? आंसर होगा राजनाथ सिंह। हाल ही में किस स्टेट में साइबर तहसील बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है? आंसर होगा इसका मध्य प्रदेश। हाल ही में राष्ट्रीय अंगदान दिवस कब मनाया गया? 27 नवंबर को। और दोस्तों, संविधान दिवस कब मनाया गया? आंसर इसका 26 नवंबर को।
अब हम जीके से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सा रोग होता है? एनीमिया। भारत कोकिला कौन कहलाती है? सरोजिनी नायडू। दिल्ली में कुतुब मीनार किसने बनवाई थी? आंसर है कुतुबुद्दीन ऐबक। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन है? मदन मोहन मालवीय। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? चाणक्य कौटिल्य। दोस्तों, विवेकानंद स्मारक कहाँ स्थित है? कन्याकुमारी में। दासेक्ष यानी सार्क का मुख्यालय कहाँ है? काठमांडू, नेपाल में। और सार्क में कितने देश शामिल हैं? आठ। वो देश कौन कौन से हैं? भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, भूटान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। दोस्तों, अब हम वो क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। पहला क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? परमजीत सिंह का संबंध किस खेल से है? मणिपुर की कैपिटल क्या है, ये आप बताएंगे। और वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन हैं? तो इन सभी प्रश्नों के आप आंसर जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। अब हम वो नाम भी डिस्कस करते हैं जिन्होंने कल के आंसर सटीक दिए हैं। रूपाली ठाकुर, विष्णु सोलंकी, महेंद्र सिंह और बबीता रावत। इन सभी ने कल के आंसर बहुत ही सटीक दिए हैं, आप भी आंसर दीजिएगा। दोस्तों, आप Studykar को खबरी ऐप पर फॉलो कर लीजिएगा। और दोस्तों, एक और इम्पोर्टेंट जानकारी है, शाम छः बजे आप खबरी ऐप पर Studykar से लाइव जुड़ सकते हैं। वहां पर दोस्तों आपको Current Affairs का रिवीजन करवाया जाएगा। तो आप शाम को छः बजे खबरी ऐप पर Studykar से लाइव जरूर जुड़िएगा। दोस्तों, आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमारी व्हाट्सएप नंबर है छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह और सतासी सत्तर तिरपन साठ जीरो नौ। राजा गुप्ता को आप अनअकैडमी पर फॉलो कर लीजिएगा, वहां पर आपको उनकी स्पेशल क्लासेस, लाइव क्लासेस मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर आप उनके माध्यम से कोई भी कोर्स परचेज करेंगे तो उसके लिए आपको एक रेफरल कोड यूज करना होगा, राजा नंबर वन। जैसे ही आप ये रेफरल कोड यूज करेंगे आपको उस कोर्स में छूट मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो LIKE कर दीजिएगा, दोस्तों को SHARE जरूर करिएगा हर एक प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।